जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग torrent pharma कंपनी के बारे में बात करेंगे। इस कंपनी को torrent फार्मास्यूटिकल लिमिटेड के नाम से भी जाना जाता है। यह मेडिकल सेक्टर की दिग्गज कंपनियों में से एक है। इसने हाल ही में डिविडेंड देने की बात कही है। इस वीडियो में हम लोग इस कंपनी के डिविडेंड के बारे में जानेंगे कि डिविडेंड कब मिलेगा, कितना रुपया मिलेगा तथा इसके डिविडेंड का जो अमाउंट है वो बैंक अकाउंट में कब तक आ जाएगा। इसके अलावा कंपनी ने quarter थ्री के रिजल्ट भी जारी किए हैं, तो उस रिजल्ट के नतीजे पर भी चर्चा होगी। कुल मिलाकर वीडियो आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, पूरा देखिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, torrent फार्मास्यूटिकल लिमिटेड, मैंने आपको बताया कि मेडिकल सेक्टर की दिग्गज कंपनी है और यह दवा बनाने का काम करती है। इसका मार्केट कैप है पैंतालीस हज़ार छः सौ नवासी करोड़ रुपया। अब चूंकि मेडिकल क्षेत्र की दिग्गज कंपनियों में से एक है तो मार्केट कैप भी बड़ा होगा, लेकिन इसका शेयर प्राइस भी कुछ कम नहीं है। सत्ताईस सौ एक रुपया आज के दिन का इसका शेयर प्राइस है। शेयर प्राइस भी ज़्यादा है और हाई लगा चुका है तैंतीस सौ चार रुपये का, अर्थात इस कंपनी का शेयर प्राइस अधिकतम यहाँ तक आया है। अब हम लोग बात करते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग की, जो इसी साल 25 जनवरी को हुआ था। और इस बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग में दो प्रमुख बातें निकलकर सामने आई थी। एक की कंपनी इंटरिम डिविडेंड देने जा रही है, जिसके बारे में अभी हम लोग बात करेंगे, और दूसरा कंपनी quarter थ्री के रिजल्ट भी जारी की है। तो डिविडेंड के बारे में जब बात कर लेंगे उसके बारे उसके बाद हम लोग quarter थ्री के नतीजे पर भी चर्चा कर लेंगे। पहले इसके हम लोग डिविडेंड के बारे में बात करते हैं। देखिए, कंपनी पच्चीस रुपया प्रति शेयर डिविडेंड देने जा रही है, यानी कि एक शेयर पर आपको पच्चीस रुपया मिलेगा। दूसरा फेस वैल्यू है पाँच रुपया, अर्थात पाँच रुपये के फेस वैल्यू पर कंपनी पच्चीस रुपये का डिविडेंड डिक्लेयर की है, यह अच्छा है। रिकॉर्ड डेट रखा गया है तीन फरवरी, यानी कि अगर आपको इस कंपनी का डिविडेंड चाहिए तो आपका नाम इस कंपनी के रिकॉर्ड लिस्ट में तीन फरवरी तक आना चाहिए। और अगर ऑलरेडी आपके पास इस कंपनी के शेयर हैं तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है, आपको डिविडेंड मिल जाएगा। डिविडेंड जो है बैंक अकाउंट में आ जाएगा ग्यारह फरवरी तक, यानी कि इस यह कंपनी जो डिविडेंड देगी तो डिविडेंड का रुपया आपके बैंक अकाउंट में ग्यारह फरवरी तक आ जाएगा। हालांकि इस कंपनी का जो डिविडेंड का रुपया है वो थोड़ा जल्दी ही आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। बाकी इस सेक्टर की जो और भी कंपनियां हैं उनके डिविडेंड को बैंक अकाउंट में आने में इससे थोड़ा ज़्यादा समय लगता है। तो उम्मीद करता हूँ डिविडेंड के बारे में आपको सब क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग quarter थ्री के नतीजों पर बात करते हैं। देखिए, कंपनी ने जो quarter थ्री के नतीजे जारी किए हैं इसमें कंपनी को इस बार कुछ खास प्रॉफिट हुआ है नहीं। देखिए, कंपनी का जो रेवेन्यू है इक्कीस सौ छप्पन करोड़ का हुआ है quarter थ्री के रिजल्ट में, जबकि आप देखेंगे quarter टू में कंपनी को इक्कीस सौ अट्ठासी करोड़ का रेवेन्यू प्राप्त हुआ था, यानी कि सीधा सीधा quarter quarter थ्री में घाटा हुआ है quarter टू के मुकाबले। वहीं अब अगर बात करें एक्सपेंस की तो कंपनी अपने खर्चे भी कम नहीं कर रही है। पिछली बार जितना ज़्यादा इसको रेवेन्यू प्राप्त हुआ था तो खर्चा भी ज़्यादा किया था, इस बार रेवेन्यू कम प्राप्त हुआ है तो खर्चा पिछले quarter के मुकाबले थोड़ा कम किया है, लेकिन खर्चे में कमी नहीं आया है। देखिए, कंपनी इस बार तेरह सौ सत्तर करोड़ रुपया खर्च किया है, जबकि पिछली बार तेरह सौ निन्यानवे करोड़ रुपया खर्च की थी पिछले quarter में। अगर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें, जिसे शॉर्टकट में पैट कहते हैं, या टैक्स वैक्स देने के बाद कंपनी के पास बचता है, इसलिए इसे शुद्ध इनकम भी कहा जाता है। यह कंपनी को दो करोड़ का हुआ है quarter थ्री में, जो quarter टू में कंपनी को तेरह सौ सोलह करोड़ का हुआ था। यानी कि शुद्ध जो इनकम है कंपनी का उसमें भी कमी आया है। और अगर अर्निंग पर शेयर की बात करें तो चौदह रुपया पचहत्तर पैसा है quarter थ्री में, और quarter टू में अठारह रुपया तिरसठ पैसा था। यानी कि अर्निंग पर शेयर में भी चार पाँच रुपये की कमी आई है। कुल मिलाकर बात यह कि quarter थ्री के नतीजे कंपनी के अच्छे नहीं रहे हैं पिछले quarter की तुलना में, फिर भी कंपनी डिविडेंड अच्छा पे करने जा रही है। कंपनी इस बार पच्चीस रुपया डिविडेंड पे कर रही है। या इसके इतिहास में पहली बार हो रहा है कि कंपनी पच्चीस रुपये एक शेयर पर देने जा रही है डिविडेंड के रूप में। इसके पहले कंपनी ने कभी पच्चीस रुपया डिविडेंड नहीं दिया है। इसके हालांकि कंपनी साल में दो बार डिविडेंड देती है, यह अच्छी बात है, लेकिन वही पंद्रह रुपया दस रुपये के आसपास कंपनी अभी तक डिविडेंड देते आई है और इस बार पच्चीस रुपया डिविडेंड देने जा रही है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। फिर भी अगर मन में कोई सवाल है, आप कुछ नया जानना चाहते हैं तो उसको कमेंट करके पूछिए, मैं उसका रिप्लाई दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।